हम सबने अपने बचपन में डायन या फिर चुड़ैल की कहानी ज़रूर सुनी होगी। इस पर काफ़ी टीवी शोज़ और मूवी भी बन चुकी है, जो ये सोचने पर मजबूर करते हैं कि ये स्टोरी I कहाँ से है और क्यों ये इतनी पॉपुलर है। इसलिए आज की वीडियो में हम विच क्राफ्ट पर ही लेके आए हैं और हमारा फोकस इंडिया पर ही होगा। विच क्राफ्ट को बेसिकली आमतौर पे जादू टोना कह सकते हैं। या मोस्ट प्रॉपरली इसे डार्क या ब्लैक मैजिक बोला जाता है, जिसका मेन यूज़ गलत कामों के लिए होता है। 1954 में गार्डनर विका मॉडर्न पेगन की नींव रखते हैं। इस रिलीजन में कोई भी गॉड नहीं होता है, बल्कि सारे नेचुरल रिसोर्स पर विश्वास रखा जाता है। इनके फॉलोअर को विचेस कहा गया और इसी में कई स्पेशल रिचुअल भी बन गए। हमारे कंट्रीज़ में विचेज विच क्राफ्ट और विच हंटिंग का कॉन्सेप्ट वेस्टर्न वुमेन और कंट्रीज़ से बिल्कुल ही अलग है। हमारे देश के सोशल कंस्ट्रक्ट की वजह से ही वुमेन को यूजुअली बैड ट्रीटमेंट मिलते हैं। डायन या indian witches का कॉन्सेप्ट इन्हीं सोशल इश्यूज़ से ऊपर आता है। कहा जाता है कि जो वुमेन इल होके, यानी बीमार होके मरती है या फिर जिनकी डिलीवरी के वक्त में मौत हो जाती है, वो अनफॉर्चुनेट सोल डायन में बदल जाती है। और ये स्पिरिट ज़्यादातर हमारे फ्लेश या फिर ब्लड पर डिपेंड होती है। एंसेंट हिस्ट्री यानी कि वेद पुराण में विच क्राफ्ट को एक प्रोफेशन माना जाता है और इन्हीं में दैतनी जैसे स्पिरिचुअल एंटिटी का भी ज़िक्र किया गया है। नाइनटीन सेंचुरी से कुछ ऐसे रिकॉर्ड पाए गए हैं जो विच हंटिंग के बारे में काफ़ी स्पेसिफिक डिटेल देते हैं। ये डिटेल्स ब्रिटिशर्स द्वारा रिकॉर्ड की गई थी जो विच हंटिंग को रोकने की पूरी कोशिश कर रहे थे। कई कई जगहों में इन्हें सेवियर के रूप में भी देखा जाता था, जिन्हें कारी बूतियों की काफ़ी नॉलेज होती थी। मॉडर्न डेज़ में विच क्राफ्ट से जुड़े सुपरस्टिशन को काफ़ी हद तक मिटाया जा रहा है। स्पिटा रॉय भारत की पहली ऑफ़िस विच बनी है और वो विका धर्म की फॉलोअर है और उनकी ये अनाउंसमेंट काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी का कारण भी बनी। अब इंडिया में विच क्राफ्ट की एक बहुत बड़ी वजह है और वो है इलिटरेसी और अवेयरनेस का कारण। इंडिया में आज भी कई रीजन में विच क्राफ्ट ऑफिशियली प्रैक्टिस की जाती है, जहाँ पर witches के पास लोग अपनी प्रॉब्लम लेके जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे रीजन भी है जहाँ पर विच हंटिंग काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। काफ़ी स्टेट में विच हंटिंग से जुड़े लॉ भी बने हैं। विच हंटिंग को बैन करते हैं, लेकिन ये अभी भी चल रहा है और इसकी शिकार ज़्यादातर महिला ही होती है। ये थी इंडियन विच क्राफ्ट से जुड़े कुछ बातें। होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। So please like, share and subscribe to our channel. Hum Sab Jante Hain.